दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा secret Trick बताऊंगा जिसका यूज़ करके आप अपने Mobile के charging screen पर कुछ इस तरीके से अपना फ़ोटो लगा सकते हैं जो देखने में काफ़ी ज़्यादा औसम लगता है। वैसे दोस्तों, ये जो फीचर है ये बड़े-बड़े महंगे स्मार्टफोन में दिया जाता है, बट यहाँ पर मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसका यूज़ करके आप अपने नॉर्मल से स्मार्टफोन के अंदर इस फीचर को ऐड कर सकते हैं और उसे यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूँ, आपके पास रियलमी का फ़ोन हो सकता है, वीवो का फ़ोन हो सकता है, ओप्पो का फ़ोन हो सकता है, कोई भी कंपनी का फ़ोन आपके पास हो सकता है। तो आपको ये टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि मेरे फ़ोन में ये सेट होगा या नहीं। तो मैं यहाँ पर आपको एक बात क्लियर कर दूं कि ये जो ट्रिक है ये हर एक Mobile के लिए है, हर एक Mobile में ये जो ट्रिक है परफेक्टली काम करता है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखना। अगर आप अपने Mobile के charging screen पर अपना खुद का फोटो लगाना चाहते हैं या फिर किसी एक्टर का फोटो लगाना चाहते हैं तो ये वीडियो स्पेशली आप ही के लिए बन रहा है। चलिए सबसे पहले इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले आप इस लाइक के बटन पे क्लिक करके वीडियो को लाइक कर देना। उसके बाद यहाँ पर आपको एक सब्सक्राइब का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ इस घंटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ऑल पे सेट कर देना। उसके बाद नीचे कमेंट करके बताना कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। यहाँ पर आप very nice video, nice video इस तरीके से कॉमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, अपने Mobile के charging screen पर अपना खुद का फोटो लगाने के लिए सबसे पहले प्ले स्टोर से आपको यह ऐप डाउनलोड कर लेना है। इस ऐप का नाम आप यहां पर देख सकते हैं। वैसे इसका जो लिंक है मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, तो आप वहां से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद कुछ इस तरीके से इसे आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नेक्स्ट करते जाना है इस तरीके से। जो भी परमिशन यह आपसे मांगे उसे आपको एक बार देना है, ठीक है, तभी ये जो ऐप है आपके Mobile में पूरी तरीके से वर्क करेगा। तो यहाँ पर आपको let start पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर इस एप्लीकेशन का जो मेन विंडो है वो यहाँ पर आपके सामने खुलकर आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको charging animation का ऑप्शन मिल रहा होगा, इस पर आपको टैप करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कैटेगरीज के charging animation स्टाइल देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर आप जिसको भी सेट करना चाहते हैं charging animation पे उसे आप टैप करेंगे और यहाँ पर आपका वो आ जाएगा। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं ये जो यहाँ पर animation हो रहा है, जब आप अपने Mobile को चार्ज में लगाएंगे तो इस तरीके से animation होगा, ठीक है। बट यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपना खुद का फोटो जो है किस तरीके से charging animation में सेट करेंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ पर करना क्या है, बैक आ जाना है। यहाँ पर आपको मिलेगा कस्टम animation, इस पर आपको टैप कर देना है इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपने गैलरी से जो है अपना फोटो सेलेक्ट कर लेना है। जैसा कि यहाँ पर मैं इस फोटो को सेलेक्ट करना चाहता हूँ तो यहाँ पर आपको इस तरीके से अपना फोटो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इतना करते ही दोस्तों यहाँ पर आपको अप्लाई का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर टैप करते ही ये जो फीचर है ये आपके Mobile में सेट हो जाएगा। चलिए यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ Mobile को चार्ज में लगा करके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने Mobile को चार्ज में लगाया और यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटो यहाँ पर जो है charging screen पर आ चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस फीचर का यूज कर सकते हैं।
बट दोस्तों यहाँ पर आपको एक और काम करना है, अपने Mobile के अंदर किसी भी एक फ़ोटो एडिटिंग ऐप को ओपन करना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपने Mobile का जो charging screen है, जो पहले वाला charging screen है, उसका आपको एक स्क्रीनशॉट लेना है। उसके बाद इस फोटो एडिटिंग ऐप के अंदर उस charging screen शॉट को यहाँ पर लाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो फोटो है यहाँ पर आपको लाकर इस तरीके से रख देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इसे जो है सेव कर लेना है गैलरी में। उसके बाद दोस्तों आप अपने charging screen वाले ऐप को ओपन करेंगे और यहाँ पर आप कस्टम animation पे क्लिक करके अपना जो फोटो है यहाँ पर इस तरीके से सेट कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस फीचर को अपने Mobile के अंदर ऐड कर सकते हैं, चाहे आपके पास कोई भी कंपनी का फ़ोन हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।